पेल एप्लिकेशन पर सुनवाई जो चल रही थी पिछले कुछ दिनों से आज वो अपने अंतिम चरण में थी तो आज मानने न्याले ने विस्तार पूरुवक अभ्युक्त के वकील को सुना, सरकारी वकील को सुना और हमको मौका दिया कि हम अपनी बात अदालत के सामने रख सकें और पीडिता के पक्ष में जो बात कहनी है जो दलीले देनी है वो खुल कर अदालत के सामने रख सकें तो सब लोगों की दलीले सुनने के बाद मानने नियाले ने ये उचित समझा कि निर्णे को सुरक्षित कर लिया जाए इसलिए नियाले ने निर्णे सुरक्षित कर लिया गया है और बाद में अब इसका फैसला सुनाया जाएगा। के लिए दी गई काफी जज्जमेंट साइट किये गए तो मुझे ऐसा लगता है कि हफते दस दिन के अंदर इसका फैसला आना चाहिए